आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question है an angle which is half of its supplement is of, यहाँ पे हमें फाइंड करना है कि उसकी वैल्यू कितनी होगी। तो क्वेश्चन में दे रखा है कि कोई angle है वो अपने सप्लीमेंट का हाफ है, तो उस angle की वैल्यू क्या होगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि सप्लीमेंट angle होते क्या हैं। तो अगर मान लिया कि कोई एक angle है उसकी वैल्यू एक्स डिग्री है, दूसरा angle है उसकी वैल्यू वाई डिग्री है, तो जब मैं इन दोनों angle को ऐड करूंगा एक्स प्लस वाई, तो अगर इनका सम 180 डिग्री के बराबर है तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि ये दोनों angle हैं वो एक दूसरे के सप्लीमेंट angles हैं। तो यहाँ पे कहूँगा कि x and y are supplement angles, supplement angles कब, अगर इन दोनों का जो सम है वो 180 के बराबर आ जाता है तो। बट हमें यहाँ पे एक कंडीशन भी दे रखी है कि जो angle है वो अपने सप्लीमेंट angle का हाफ है। तो मैं यहाँ पे मान ले रहा हूँ कि लेट जो सप्लीमेंट angle है, लेट सप्लीमेंट angle, तो उसकी जो वैल्यू है वो 2x है। तो जो angle है जो हमें फाइंड करना है, तो मैं मान लूँगा कि वो angle है, तो angle की वैल्यू है वो 2x की हाफ हो जाएगी, क्योंकि पहले ही दे रखा है जो angle है वो अपने सप्लीमेंट का हाफ है। तो सप्लीमेंट अगर 2x है तो इसका हाफ करूंगा तो मैं वो हो जाएगा x, और जब इनको ऐड करूंगा x प्लस टू एक्स, ये सम कितना होना चाहिए 180 के बराबर, क्योंकि सप्लीमेंट्री angle का जो सम होता है वो 180 होता है। तो जब मैं इनको ऐड करूंगा तो ये हो जाएगा three x equal to one eighty degree. तो ऐसे x की वैल्यू कितनी आ जाएगी 180 अपॉन थ्री, तो जब इसको मैं कैंसिल आउट करूंगा तो ये आ जाएगी 60 डिग्री। तो यानी कि जो x है उसकी वैल्यू हो जाएगी 60 डिग्री। तो क्वेश्चन में हमें यही फाइंड करना है कि उस angle की वैल्यू फाइंड करनी है जो अपने सप्लीमेंट का हाफ है। तो जो x है ये भी वही angle है, क्योंकि जो सप्लीमेंट angle है वो 2x है और जो angle है जिसकी हमें वैल्यू फाइंड करनी है वो x है। तो जो x है ये इसकी वैल्यू 60 है, यही हमें फाइंड करनी है। तो this is our answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।